इंडियन फुट्बियर डबलेप्मेंट काउंसिल 29 मार्स से नेशनल हाइवे सिगना विलेज इस्तित आगराट्रेट सेंटर में पहली बार तीन दिवसीय फुट्बियर एक्सपो लगाने जा रही है फुट्बियर एक्सपो में 200 सदिक कंपनिया पर तिभाग करेंगी मंगलबार को आई एपडी सी किसे जुड़े लोगों ने खंदारी इस्तित लेमन्ट्री होटल में एक्सपो के पोश्टर का विमोचन किया आगरा में तीन दिवसीय जो है एक फेर लगाया जा रहा है शूब फेर है इसके साथ साथ मशीनरी और संबंदित द्योगों को भी बुलाया गया है इसका मुक्य देश जो है वो यह है कि हम बायर्स को बुलाएं और अपने यहां पर आगरा में उनको जो हम बना रहे हैं क्योंकि अभी बी एएस लगा है हम बी एएस से रिलेटेड चीज़े जो हमने अभी डेवलप कर दी हैं वो हमने दिखानी है इन फेर में तीन दिन का जो फेर है यह एक मायने में बहुत मेत्पूर्ण फेर है क्योंकि इसमें अभी जैसा योजकों ने बताया कि ओडियोप योजना कहते हैं पचास परसंड के आसपास रिबेट भी मिल रही है मुख्यमंद्री की से सरिक्रत होके आ चुका है तो मैं चाहता हूं कि इसमें चोटे जो कुटी रुद्योग है जो हमारे चोटे जो बाहर जाके सांपल्स कैरी करके नहीं दिखा सकते वो जरूर भाग ले अब विदेशी मुद्रा आर्जन के इसाब से देखी तो भी बहु वो लगातार प्यास कर रही है यह जो आग तेश का सबसे बड़ा क्रस्टर है इसमें अधिक से अधिक इवेंट हो एक विश्विस्तर का आग्रा टेट सेंटर हमारे पास है उस आग्रा टेट सेंटर में हम मीटेट आग्रा किया करते हैं नमेंबर में अभी इंडियन अभी इनोंने काफी मेहनत करी है और अभी इनोंने लोकल एसोसेशन हमारी जैसी जोड़ी है फ्फम और एक को जोड़ा है और जिस साबसे लोग बूल रहे हैं कि इनके 100% मिसे से आउट आउट अफंडेट सतर स्टॉल बुक हो चुके तो I think they are working hard और I can only say good luck to them, good luck होना चाह अगरा के सबसे लोग पर चैनल सी न्यूज की यूट्यूब चैनल को सस्काइब परें और वेल आइकान को प्रेस करना ना भूलें